दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 2007 में रिलीज हुई चार बड़ी फिल्मों के बारे में। जानेंगे इन सभी फिल्मों के Box Office collection के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं शाहरुख खान की चक दे इंडिया फिल्म की। तो 10 अगस्त 2007 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। फिल्म को डायरेक्ट किया था शिमित अमीन ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को यश चोपड़ा और आदित्य चोपड़ा ने। 22 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर अड़सठ करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 110 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म Box Office पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। चलिए अब आपको बताते हैं अक्षय कुमार की भूल भुलैया फिल्म के बारे में। तो 12 अक्टूबर 2007 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। अक्षय कुमार, विद्या बालन और अमीषा पटेल इस फिल्म में अहम किरदारों में थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रियदर्शन ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को भूषण कुमार और कृष्ण कुमार ने। 32 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 50 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में बयासी करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म Box Office पर सुपरहिट साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं संजय दत्त की धमाल फिल्म की। तो 7 सितंबर 2007 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। संजय दत्त, अरशद वारसी, रितेश देशमुख और असरानी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था इंद्र कुमार ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को अशोक ठाकरिया और इंद्र कुमार ने। 17 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने Box Office इंडिया पर 33 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में इक्यावन करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म Box Office पर हिट साबित हुई थी। चलिए बात करते हैं शरमन जोशी और तुषार कपूर की ढोल फिल्म की। तो 21 सितंबर 2007 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। शरमन जोशी, तुषार कपूर, राजपाल यादव और तनुश्री दत्ता इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रियदर्शन ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को शैलेंद्र सिंह ने। 14 करोड़ रुपए बजट था इस फिल्म का। Box Office इंडिया पर इस फिल्म ने 16 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 23 करोड़ रुपए कमाए थे और ये फिल्म Box Office पर एवरेज साबित हुई थी। तो दोस्तों इन चारों फिल्मों में आपकी पसंदीदा फिल्म कौन सी है कमेंट में जरूर बताइएगा।